किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि चने में फूल आने के बाद आपको क्या-क्या काम करना चाहिए जिससे chane ki paidavar ज़्यादा निकले। किसान भाइयों, इसके लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखना और आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसका पास जो घंटे के निशान है उसे ज़रूर दबा दीजिए। चने में फूल आने के बाद आपको सबसे पहला काम यह करना चाहिए कि अगर आपको चने में इल्लियाँ नज़र आती हैं तो उसके लिए आप जल्दी से किसी अच्छी कीटनाशक दवा का छिड़काव करें, क्योंकि उस समय पर अगर आप कीटनाशक का छिड़काव नहीं करते हैं तो वह इल्लियाँ आपके चने के फूलों को नुकसान पहुंचाएगी, चने की शाखाएं काटने का काम करेगी और चने में जो गेटे बनेंगे उनको भी नुकसान पहुंचाएगी। तो आप कीटनाशक के रूप में एक ऐसी कीटनाशक का प्रयोग करें जिसका प्रयोग आपने पहले स्प्रे में नहीं किया है। उदाहरण के तौर पर अगर आपने पहले स्प्रे में इमामेक्टिन बेंजोइट का प्रयोग किया है तो दूसरे स्प्रे के रूप में आप बायर की फेम, एफ एम सी की कोराजन या सिजेंटा की एम्प्लीगो, इन तीनों में से किसी एक दवा का प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, फूल आने के बाद आपको दूसरी चीज़ का ध्यान यह रखना है कि आपके फूल झड़ना नहीं चाहिए। आपके चने के फूल अगर झड़ते हैं तो आपकी पैदावार स्वाभाविक तौर पर कम निकलेगी। अगर फूल झड़ते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं तो आप फूलों को झड़ने से बचाने के लिए चने में फेंटेक प्लस टॉनिक का स्प्रे करें। किसान भाइयों, फेंटेक प्लस में एमिनो एसिड होता है जो पौधे को मजबूती प्रदान करता है। उसके अलावा किसान भाइयों, चने में जो दाना भरा होता है यानी कि घेटे में दाना पड़ने का जो समय चलता है उस टाइम पर आप जीरो जीरो पचास खाद का स्प्रे करें। जीरो जीरो पचास खाद में पचास प्रतिशत पोटास और उसके अलावा सत्रह प्रतिशत सल्फर मौजूद होता है। पोटास दाना भराव अच्छे तरीके से कराएगा, उसके अलावा सल्फर आपके पौधे को पाला गिरने से बचाएगा और जो गेटे खाली रह जाते हैं उनमें भी दाना भराव अच्छे तरीके से कराएगा। उसके अलावा किसान भाइयों, अगर आपके पास पानी की पर्याप्त व्यवस्था है तो फूल से जब गेटे बन जाते हैं उसके बाद आप उसमें पानी ज़रूर लगाइए, क्योंकि उस टाइम पर अगर आप पानी लगाते हैं तो गेटों में दाना भराव अच्छे तरीके से होगा और आपकी पैदावार ज़्यादा निकलेगी। तो किसान भाइयों, अगर आप इन तीन चार बातों का ध्यान चने में फूल आने के बाद रख लेते हैं तो आपके चने में फूल, फूलों से गेटे बनने की प्रक्रिया अच्छे तरीके से संपन्न होगी, पौधा एकदम हरा भरा और सुरक्षित बना रहेगा, तो आपकी पैदावार ज़्यादा निकलेगी। तो किसान भाइयों, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।